नमस्कार दोस्तों, Hamara Bharat यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। विषय है गर्भ में ही शिशु को शिक्षा। मानव जीवन में संस्कारों का महत्व सर्वोपरि है। संस्कारों का प्रमुख संबंध माता पिता द्वारा दी गई शिक्षा और उनके आचरण से संबंधित है। यदि हम संस्कारों के मूल में जाकर गहराई से सोचे तो यह सामने आएगा, हमारी शिक्षा दीक्षा तभी आरंभ हो गई थी जब हम गर्भावस्था में थे, अर्थात मानव शरीर के रूप में हमारा निर्माण हो रहा था। इतिहास में अष्टावक्र, अभिमन्यु और ध्रुव के उदाहरण इसकी पुष्टि करते हैं। गर्भावस्था के दौरान शिशु की शिक्षा का क्या प्रभाव पड़ता है, इसमें अधिक आश्चर्य नहीं कि मस्तिष्क के निर्माण की यह प्रक्रिया समस्त मानव जीवन में प्राप्त की जाने वाली शिक्षा से अधिक महत्वपूर्ण सिद्ध हो सकती है। हम अगर चाहे तो मस्तिष्क निर्माण की इस प्रक्रिया में ऐसी शिक्षा दे सकते हैं जो शिशु के संपूर्ण जीवन को दिशा निर्देश दे सके। सामान्य मानव जीवन में अनेक बार हमें सही दिशा की पहचान न होने की समस्या से जूझना पड़ता है। यदि हम इस अवधि का सदुपयोग करें तो जीवन की नब्बे प्रतिशत समस्याएँ अपने आप हल हो जाएँगी। तात्पर्य यह है कि हम चाहे तो शिशु में विनम्रता, साहस, सेवा भाव जैसे सद्गुण विकसित कर सकते हैं। यह इस बच्चे को जन्म देने वाली माँ के ऊपर निर्भर करता है कि वह इस अवधि का कैसे इस्तेमाल करती है। इस दौरान माँ का जैसा आचरण और दृष्टिकोण होगा, वैसे ही गुण उसके गर्भ में पल रहे शिशु के भीतर आएँगे। सत्य यह है कि यदि हम आगे की पीढ़ी को इस प्रकार की संस्कारों और गुणों की खुराक दे सके तो न केवल हम एक अच्छे समाज की रचना कर सकते हैं, बल्कि राष्ट्र के भविष्य को भी सुरक्षित बना सकते हैं। शिशु में गुणों और संस्कारों के विकास के लिए माँ को यह ध्यान रखना होगा कि गर्भकाल में वह कैसा व्यवहार अथवा संवाद करेगी, उसका प्रणव जन्म प्रभाव जन्म लेने वाले बालक पर पड़ेगा। उदाहरण के लिए इस अवधि में अच्छी पुस्तकें पढ़ने चाहिए, अच्छा साहित्य पढ़ना चाहिए, महापुरुषों के विचार करने चाहिए, महापुरुषों को जानना चाहिए। शिशु के मस्तिष्क में ज्ञानार्जन के गुण विकसित होंगे। प्रसन्न रहने के प्रसन्न रहने से जन्म लेने वाले शिशु में उत्साह का संचार होगा। इसी प्रकार अलग अलग तरीकों से धैर्य और आत्मविश्वास जैसे गुण भी विकसित किए जा सकते हैं। यदि मस्तिष्क में यह विचार हो कि हमें एक बच्चे को नहीं बल्कि एक संकल्प को जन्म देना है, तो नई पीढ़ी को मानवीय गुणों से लैस किया जा सकता है और भविष्य में सामाजिक की सभी बुराइयों को मिटाया जा सकता है। आने वाली पीढ़ी हमारी बहुत ही विद्वान और ज्ञान गुण और सहनशील और बलवान बनेगी। अगर घर में ही शिक्षा दी जाए तो बहुत ही अच्छी बात है। जय हिंद, वंदे मातरम। आपका दिन शुभ हो। Hamara Bharat यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना न भूले। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।